मैं भरत कोराना हाजिर हूं हिंदी साहित्य के साथ। आज हम बात कर रहे हैं मलिक मोहम्मद जायसी जी के परिचय के साथ में। मलिक शब्द मिस्र के सेनापतियों अथवा प्रधानमंत्रियों हेतु प्रयोग किया जाता था और यही मलिक शब्द और इन्हीं मलिकों को खिलजी वंश में अलाउद्दीन ने अपने चाचा को मरवाने के लिए इन मलिकों की दिल्ली में नियुक्ति की थी। ये तो ये हो गया, ये तो हो गया एक ऐतिहासिक पक्ष। अब हम बात करते हैं अपने साहित्य के संबंध में कि इनका जन्म चौदह सौ बानवे ईस्वी में हुआ और इनका जो जन्म स्थान था वो रायबरेली जिला उत्तर प्रदेश राज्य के छोटे से गांव जायस से संबंधित था और जायस में होने के कारण जायसी कहलाया। जायस नगर मोर अस्थानु, ऐसा इन्होंने अपने साहित्य में लिखा भी है कि जायस नगर मोर अस्थानु। रायबरेली जिले में इनका जन्म हुआ और कहते हैं कि इनके पिता का नाम मलिक राजे अशरफ था। किनके? मलिक मोहम्मद जायसी जी के। ठीक है, इनको भक्ति काल के, भक्ति काल के अंतर्गत आप निर्गुण ज्ञानाश्रय शाखा के अंतर्गत इनको रख सकते हैं, क्योंकि इन्होंने भक्ति काल के अंतर्गत अपना साहित्य लिखा था। और दूसरी बात, ये सूफी संत थे, बहुत बड़े सूफी संत हुए। कब हुए कि एक बार इनके पुत्र की जब मृत्यु हो गई तो इनको संसार से विरक्ति हो गई। उसके बाद में मलिक मोहम्मद जायसी जी सूफी संत बन गए और सूफियों की जितनी भी, अ, लेखन शैली है, जितना भी सूफियों का जो प्रभाव है वो इनके साहित्य में देखने को मिलता ही मिलता है। और ऐसा कहा जाता है कि इनके गुरु का नाम सैयद अशरफ था। मलिक राजे अशरफ तो इनके पिताजी का नाम था और सैयद अशरफ इनका नाम था। इनकी रचनाओं के अंतर्गत आप देखेंगे कि सबसे प्रसिद्ध रचना इनकी पद्मावत थी और इसी रचना ने जायसी जी को विराट पुरुष की संज्ञा हिंदी साहित्य में दिलवाई। पद्मावत रचना इनकी बहुत ही प्रसिद्ध रही और इसी रचना के अंतर्गत बारह मासा का वर्णन किया जाता है जो आषाढ़ महीने से शुरू होता है। और दूसरी रचना है अखरावट, जिसके अंतर्गत अक्षरों की बनावट के संबंधित तथ्यों को इन्होंने अपने साहित्य रचना के अंतर्गत जगह प्रदान की है। आगे देखते हैं, इन्होंने एक और रचना लिखी है जिसका नाम है आखिरी कलाम, जिसके अंतर्गत कयामत का वर्णन किया है इन्होंने। एक और रचना लिखी जो बड़ी ही प्रसिद्ध रचना थी कहरनामा, और अंतिम थी चित्ररेखा। ऐसा कहा जाता है कि इनकी प्रामाणिक रचनाएं बीस से अधिक है, परंतु ये जो रचनाएं हैं जो आपके प्रश्नों की दृष्टि से, एग्जाम की दृष्टि से बड़ा ही महत्वपूर्ण है। अगर आप ये चार नाम लिख लेते हैं तो भी बहुत बड़ी बात है।
पद्मावत जो रचना इन्होंने लिखी वो दोहा चौपाई, दोहा चौपाई शैली में लिखी गई, ठीक है। और भाषा आपको पता ही होगा कि इनकी जो भाषा थी वो अवधी थी। अवधी के सिद्ध हस्त हुआ करते थे। कौन? मलिक मोहम्मद जायसी जी। अवधी के अंतर्गत लिखी। और, और थोड़ा देखें तो इन्होंने कड़वक शैली का सहारा लिया। किसका? कड़वक या फिर मसनबी शैली का इन्होंने सहारा लिया। किन्होंने? मलिक मोहम्मद जायसी जी ने। और शुक्ल जी ने कहा कि मलिक मोहम्मद जायसी का जो क्षेत्र है वो तुलसी की अपेक्षा परिमित और बहुत ज्यादा गुण है, ठीक है। और शिव कुमार शुक्ल, शिव कुमार मिश्र ने भी इनके ऊपर बहुत सारी टिप्पणियां की हैं और इनका साहित्य सच में उच्च कोटि उच्च श्रेणी का था। और एक प्रसंग ऐसा आता है कि मलिक मोहम्मद जायसी जी के चेचक रोग के कारण बाप से निकले गए, इसके कारण इनकी एक आंख चली गई थी, पता नहीं दाईं थी या बाईं ये तो हमें नहीं पता, पर इनकी आंख चली गई थी। तो एक बार ऐसा हुआ कि शेरशाह के दरबार में मलिक मोहम्मद जब जायसी गए तो मलिक मोहम्मद जायसी के ऊपर शेरशाह हंसने लग गए और ये बात इनको थोड़ी खली कि मेरे ऊपर हंस रहे हैं, है ना, हंसने वाले के ऊपर थोड़ा फिर खलता है, दुख होता है। तो इनको ये बात खली कि यार मेरे ऊपर ये हंस रहे, तो इन्होंने काम किया कि इस, उस बात को तो इन्होंने गरल की भांति पी लिया, कोई बात नहीं, हंस गया तो हंस गए। फिर इन्होंने कहा कि आप मेरे शरीर के ऊपर हंस रहे हैं या उस ईश्वर के ऊपर, है ना, शरीर के ऊपर हंस रहे हैं या कुमार के ऊपर, ऐसा इन्होंने कहा था। और शेरशाह को फिर दिमाग में बैठा, अच्छा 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 मेरी गलती है, मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था, ठीक है। इतने सिद्ध हस्त और इतने मार्मिकता के साथ में अपने साहित्य की पंक्तियों में इस प्रकार से लिखा है कि जब पाठक पढ़ता है तो ये समझता है कि सच में बारहमासा के अंतर्गत वो स्वयं कहीं न कहीं हिलोले, हिलोरे ले रहा है। आषाढ़ महीने के अंतर्गत देख, देखेंगे कि नागमती अपने पति रतन सेन जो सिंहलद्वीप चले गए हैं उनके विरह में इस प्रकार से विरह प्रकट कर रही है, इस प्रकार से दुखी है कि एक एक पंक्ति से श्रृंगार की वियोग अवस्था का सहज और सटीक वर्णन देखने को मिलता है। पद्मावत इनकी रचना जो हिंदी साहित्य की एक अनुपम धरोहर है, एक अनुपम विरासत है जिसको हम पढ़ते हैं। मलिक मोहम्मद जायसी आपके एग्जाम की दृष्टि से बड़ा महत्वपूर्ण है और अगर आप इतना परिचय लिख देते हैं तो आपके लिए बहुत ही उम्दा रहेगा, ठीक है। तो ये हमने देखा, एक बार वापस देख देते हैं कि चौदह सौ बानवे में इनका जन्म हुआ। ऐसा कहा जाता है कि पंद्रह सौ बयालीस के आसपास में इनकी मृत्यु हो चुकी थी। कहाँ पे? पंद्रह सौ बयालीस के आसपास। उत्तर प्रदेश के जायस गांव के कारण से ये जायसी कहलाए। रायबरेली जिले के अंतर्गत है और वो उत्तर प्रदेश के अंतर्गत है।
जाय, और इन्होंने लिखा इस बात को, जायस नगर में इनका जन्म हुआ, उस बात को प्रकट करने के लिए उन्होंने लिखा है कि जायस नगर मोर अस्थानु, जायस नगर ही मेरा स्थान है। और मलिक राजे अशरफ इनकी पिताजी का नाम था। इनकी रचनाओं के नाम है पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, कहरनामा और चित्ररेखा। बहुत सारी प्रामाणिक पुस्तकें इन्होंने लिखी होगी, रचनाएं लिखी होगी, पर ये जो नाम है बड़े ही महत्वपूर्ण है। First grade, second grade, NET, JRF में ये प्रश्न अक्सर आते रहते हैं कि आखिरी कलाम में किसका वर्णन है, और आखिरी कलाम में कयामत का वर्णन है। अखरावट में अक्षरों की बारीकियों के ऊपर वर्णन किया गया। पद्मावत में आप देखेंगे कि रतन सेन चित्तौड़ का राजा जो सिंहलदीप पद्मावती की पद्मावती से विवाह करने के लिए चले जाता है और उनके वियोग में उनकी पत्नी नागमती हैं जो बहुत ही बुरी तरह से दुखी हैं, और उसका वर्णन इस पद्मावत में किया गया है, और वो भी किसमें, नागमती वियोग खंड में। और इनकी दोहा चौपाई इनकी शैली है। और शुक्ल जी ने कहा है कि जायसी जी का जो चित्र है तुलसी की अपेक्षा परिमित और बहुत ही ज़्यादा गुढ़ है, ठीक है। और शेरशाह वाला प्रश्न तो मैंने बता दिया आपको। कड़वक मसनबी मसनबी शैली इनकी लिख सकते हैं। और कौन से भक्ति काल के कवि हैं, कौन से भक्ति काल के, और निर्गुण वो भी। और सूफी काव्य की जो महक है इनकी लेखनी में पैदा होती है। सूफी काव्य को बड़े बारीकी से इन्होंने अपने साहित्य रचना का भाग बनाया है। तो फिलहाल मैं भरत कोराना लेता हूं आपसे विदा। रखिए अपना ख्याल। शुक्रिया। शब्बा खैर।